स्वागत है व्यूअर्स आप सबको मेरे चैनल में। आज की वार्ता केंद्रित है शुक्र आज रात को, यानी कि 9 सितंबर 2019 को अपने नीच राशि कन्या में मध्य रात्रि को प्रवेश करेगा। साथ में व्यूअर्स 11 सितंबर को बुध भी कन्या राशि में प्रवेश करेगा। यानी कि व्यूअर्स आज की वार्ता केंद्रित है बुध और शुक्र का कन्या राशि में मिलन। शुक्र का नीचभंग योग आरंभ होगा और इसका आप सबके राशियों पर क्या असर पड़ने वाला है। यानी कि बुध और शुक्र का मिलन, शुक्र का 9 सितंबर 2019 कन्या में प्रवेश मध्यरात्रि और बुध का 11 सितंबर को सुबह पाँच बजे कन्या राशि में प्रवेश। इन दोनों का साथ में कन्या राशि में होना बड़ा दुर्लभ संयोग है। ये प्रत्येक राशि को किस प्रकार प्रभावित करेगी, आइए जानते हैं। व्यूअर्स, युवराज चंद्र पुत्र बुध लगभग 11 महीने बाद अपनी स्वयं की राशि कन्या में 11 सितंबर की सुबह 5 बजे प्रवेश करेगा, जहां ये पहले से ही विराजमान नीच संज्ञक शुक्र के साथ युति करेगा। कन्या राशि बुध की अपनी अतिशुभ प्रभाव वाली राशि है, जिसमें पहुंचकर बुध कार्य व्यापार में उन्नति प्रोग्रेस प्रदान करेगा। शुभ समाचार यह है कि शुक्र का नीच भंग योग भी शुरू हो जाएगा, क्योंकि वह स्वराशि स्वामी बुध के साथ विराजमान है। अतः शुक्र की नीच राशिगत होने की अशुभता में काफी कमी आ जाएगी। निश्चित रूप से कार्य व्यापार के क्षेत्र में प्रगति होगी, प्राकृतिक आपदाओं में कमी आएगी। बुध के अपनी राशि में प्रवेश के साथ शुक्र के साथ उनकी युति का सभी बारह राशियों पर प्रभाव पड़ने वाला है। आइए ज्योतिषीय दृष्टिकोण से बुध और शुक्र की युति का प्रभाव जानें। मेष राशि, आपकी राशि से छठे रहना किंतु अपने ही घर में विराजमान रहना आपको कर्ज से मुक्ति दिला सकता है। ननिहाल पक्ष अथवा परिवार के बड़े बुजुर्गों से फायदा होगा। बेहतर रहेगा कि स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। घर में लड़के लड़कियों के विवाह का समय और नौकरी प्राप्त करने का समय आ गया है। वृष वृषभ राशि वालों के लिए यह बुध और शुक्र की युति किसी वरदान से कम नहीं है। शिक्षा प्रतियोगिता में आशातीत सफलता मिलेगी। सरकारी नौकरी मिलने के योग हैं। संतान के दायित्व की पूर्ति भी होगी। संतान संबंधी किसी भी चिंता का निवारण होगा। घर में पुत्र की प्राप्ति होगी। विदेश से पैसा आएगा। बिजनेस में उन्नति और नौकरी में प्रमोशन के चांसेस बनेंगे। मिथुन मिथुन राशि वालों के लिए चतुर्थ भावगत शुक्र और बुध बेहतरीन कामयाबी वाले सिद्ध होंगे, क्योंकि मिथुन राशि भी बुध की अपनी राशि है और उनका अपने घर में जाना मक, मकान वाहन का सुख, मित्रों से सहयोग दिलवाएगा। बिजनेस में नौकरी में खूब उन्नति के आसार नजर आएंगे। कर्क राशि कर्क राशि वालों के लिए ये गोचर पराक्रम भाव में बन रहा है, इसलिए साहस पराक्रम की वृद्धि तो होगी, किंतु भाइयों से मतभेद हो सकता है। आपके द्वारा लिए गए निर्णय और किए गए कार्य सराहनीय हो रहेंगे। अपनी ऊर्जा शक्ति का भरपूर उपयोग करें, समय भाग्यशाली रहेगा। सिंह राशि सिंह राशि वालों के लिए यह युति धन भाव में बन रहा है, अतः अपनी वाक्य चतुरता के कारण बड़ी से बड़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। रुका हुआ धन तो आएगा ही, साथ ही आकस्मिक धन प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। नेत्र विकार से बचें। कन्या कन्या राशि वालों के लिए बेहतरीन भद्र योग का निर्माण हो रहा है। फलस्वरूप केंद्र अथवा राज्य सरकार के प्रमुख प्रतिष्ठानों में यदि सर्वे सर्विस हेतु आवेदन करना चाहे तो सफलता की संभावना बहुत अधिक रहेगी। विलासितापूर्ण वस्तुओं पर अधिक व्यय होगा। नौकरी में प्रमोशन, घर में विवाह और उन्नति का समाचार मिलेगा। तुला राशि तुला राशि वालों के लिए ये युति भागदौड़ तो करवाएगी, धार्मिक अथवा सामाजिक कार्यों में अधिक खर्चा भी करवाएगी, जिससे आपकी प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। स्वास्थ्य पर ध्यान रखें, कर्ज के लेन देन से बचें।
विदेशों से मेहमान आगमन के समाचार हैं। बच्चों के विवाह की तैयारी करिए। नौकरी का भी योग बन रहा है। व्यापारी वर्ग के लिए बड़ा शुभ है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए यह युति लाभ भाव में बन रही है, अतः आय में वृद्धि होगी। एक से अधिक आय के साधन भी बनेंगे। किसी समृद्धिशाली व्यक्ति अथवा संस्थान से लाभ मिलेगा। मित्रों और सहयोगियों से मधुर संबंध बनेंगे। धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए यह योग कर्म भाव में बन बन रहा है, अतः किसी भी प्रशासनिक सर्विस हेतु आवेदन करना चाहे अथवा बड़े से बड़े अनुबंध हासिल करना चाहे तो सफलता मिलती, मिलेगी। इस अवधि के मध्य योजनाओं को गोपनीय बनाए रखें। आपके जीवन का एक बहुत शुभ परिवर्तन आने वाला है। मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए यह युति भाग्य भाव में बन रही है, अतः यात्रा देशाटन का लाभ मिलेगा। नए कार्य आरंभ का योग बनेगा, योजनाएं भी फलीभूत होगी। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी। मकान वाहन का क्रय करना चाहे तो योग अच्छा है, लाभ उठाएं, खूब उन्नति के आसार हैं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए ये युति अष्टम भाव में बन रही है, अतः प्रताप वृद्धि तो होगी, लेकिन स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इस अवधि के मध्य षड्यंत्र का शिकार होने से बचें। विदेशी व्यक्ति अथवा मित्रों से सहयोग मिलेगा। विदेश में नौकरी मिलने की पूर्ण संभावना है। किसी सरकारी नौकरी पद मिलने की संभावना है। मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए यह युति सप्तम पत्नी भाव में बन रही है, अतः शादी विवाह से संबंधित वार्ता सफल रहेगी। विदेश यात्रा का योग बन बना हुआ है। व्यापार की दृष्टि से समय बहुत अच्छा अनुकूल है। घर में विवाह संपन्न होंगे और पुत्र की प्राप्ति होगी। धन्यवाद व्यूअर्स, ये था 9 सितंबर 2019 में शुक्र का गोचर सिंह राशि से कन्या में और 11 सितंबर में बुध ग्रह का प्रवेश कन्या राशि में, यानी कि शुक्र और कन्या की युति, शुक्र और बुध की युति कन्या राशि में, इसका प्रभाव अभी तक आपने जाना। धन्यवाद व्यूअर्स, चैनल सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद, बाय।